हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में सारे आईपीओस के बारे में। तो दोस्तों कल से हम कह सकते हैं मेन बोर्ड आईपीओस की आपको शुरुआत होती हुई देखने को मिलेगी, जो डेफिनेटली शुरुआत इन द सेंस यही कि देखिए अब स्पीड में आपको मेन बोर्ड आईपीओ आते हुए नजर आएंगे। तो कल एक साथ दो आईपीओ ओपन होने वाले हैं। शुरुआत करते हैं Dee piping systems से। तो दोस्तों एक नया मेन बोर्ड आईपीओ जो ओपन होगा कल से और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून तक ओपन रहेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। आज एटीन है और इसकी एंकर बुक निकल कर आएगी आज। अभी तक एंकर बुक निकल कर नहीं आई है। एंकर बुक कब तक आती है? शाम तक आती है, शाम रात तक आ जाती है, तो इस पर हम बात जरूर करेंगे। बाकी दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, वन नाइन्टी थ्री से टू हंड्रेड एंड थ्री रुपीज़ का प्राइस बैंड है, सेवेंटी थ्री शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर चार सौ अट्ठारह करोड़ का ये आईपीओ है, जिसमें से फ्रेश इशू है करीबन तीन सौ पच्चीस करोड़ का और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल है करीबन नाइन्टी थ्री करोड़ का। याद रखिएगा इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट भी रखा है, तो अगर आप एम्प्लॉय हैं कौन सी कंपनी के, अगर आप एम्प्लॉय हैं Dee piping के, तभी आप अवेल कर सकते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, डिस्काउंट जो नाइनटीन रुपीज़ का डिस्काउंट है वो सिर्फ उन्हीं के लिए। अगर आप कोई और कंपनी के एम्प्लॉय और आप सोचते हैं कि मैं भी एम्प्लॉय में लगा देता हूँ क्योंकि मैं किसी कंपनी का एम्प्लॉय हूँ, बिल्कुल भी नहीं। जो उस स्पेसिफिक कंपनी की एम्प्लॉय है उन्हीं को अलॉटमेंट मिलेगा और नाइनटीन रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा। मान लीजिए फॉर एग्जांपल, फॉर इंस्टेंस मैंने तो अप्लाई कर दिया, तो मुझे क्या अलॉटमेंट मिल भी सकता है? बिल्कुल भी नहीं। ये बात ध्यान रखिएगा, रजिस्ट्रार के पास जो पैन कार्ड्स होते हैं वो प-, अ, कह सकते हैं सारे मैच होते हैं। ऐसा नहीं है कि अलॉटमेंट किसी को भी बांट दिया जाता है। वहाँ पे सारे अलॉट, जो पैन कार्ड होते हैं वो गिवन होते हैं by the company and then दोस्तों रजिस्ट्रार और जो अलॉटमेंट प्रोसेस होती है उसमें नाम निकल कर आते हैं। तो ऑटोमेटिकली अगर आपने एम्प्लॉय में लगा दिया तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए फ-, पहले ही बता रहा हूँ कि यहाँ पर आपको एम्प्लॉय कैटेगरी में नहीं लगा रहा है अगर आप एम्प्लॉय नहीं है Dee piping के। B S E N S E दोनों पर आपको लिस्टिंग देखने को मिलेगी। फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन है क्यू आई बीज़ के लिए, थर्टी फाइव परसेंट रिजर्वेशन है रिटेलर्स के लिए और फिफ्टीन परसेंट का रिजर्वेशन है किसके लिए? एच एन आई कैटेगरी के लिए। इसके बाद दोस्तों आता है Aasan loans IPO जो ओपन होने वाला है अगेन कल से और इक्कीस जून तक ये भी ओपन रहेगा। इसकी भी एंकर बुक आज निकल कर आ जाएगी। दस रुपये की फेस वैल्यू है, हंड्रेड एंड फोर्टीन से हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का प्राइस बैंड है, वन ट्वेंटी फाइव शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर वन थर्टी टू करोड़ का आईपीओ, यानी आप समझ सकते हैं काफ़ी छोटा इशू आपको देखने को मिलेगा। पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और B S E N S E दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलेगा। इसके अंदर भी दोस्तों fifty percent reservation Q I Bs के लिए, थर्टी फाइव परसेंट रिजर्वेशन रिटेलर्स के लिए और fifteen percent reservation H N I category के लिए रखा गया है। तो यहाँ पर भी हमको एक्शन देखने को मिलेगा। अब यही देखना है कि कितना सब्सक्राइब हो पाता है, बट नो डाउट ये भी एक्शन में देखने को मिलेगा कब से, फ्रॉम टुमारो। इसके बाद दोस्तों आता है Stanley lifestyles IPO. ये भी दोस्तों ओपन होने वाला है। कब से ये ओपन होने वाला है? फ्रॉम ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून, यानी इसी हफ्ते में ओपन हो जाएगा। बीस जून को इसकी एंकर बुक निकल कर आएगी, तो हमको ट्वेंटी जून को पता चलेगा। लेकिन हाँ, ये कल से ओपन नहीं हो रहा है, ये इक्कीस जून से ओपन हो रहा है। पच्चीस जून तक ओपन भी रहेगा। दो रुपये की फेस वैल्यू है, थ्री फिफ्टी वन से थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी नाइन का प्राइस बैंड है, फोर्टी शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर फाइव थर्टी सेवन करोड़ का ये इशू है, जिसमें से दो सौ करोड़ का फ्रेश इशू है। बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल है तीन सौ सैंतीस करोड़ का। बीएसई एनएसई दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलेगा। इसके अंदर दोस्तों फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन क्यूआईबीज के लिए रखा गया है, थर्टी फाइव परसेंट रिजर्वेशन रिटेलर्स के लिए रखा गया है और फिफ्टीन परसेंट रिजर्वेशन दोस्तों किसके लिए रखा गया है? For the H N I category. तो ये भी एक्शन में देखने को मिलेगा, बट कब से? From twenty first.
अब दोस्तों आगे बात करते हैं ग्रे मार्केट पे, लेकिन उससे पहले एक ऐसे में आईपीओ के बारे में बात करना चाहता हूँ जिसके अंदर एक्शन दमदार है। बात करते हैं वो वो आईपीओ है GPES SOLAR। वैसे तो देखिए मैं ऐसे में आईपीओ के बारे में अलग से बात नहीं करता हूँ, लेकिन ये एक अच्छा इशू है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। ज़रूर देखिए लगाना ना लगाना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करिएगा। बट आज इस इशू का दोस्तों सेकंड डे है और कल याद रखिएगा ये क्लोज हो जाएगा। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, नाइन्टी से नाइन्टी फोर रुपीज़ का प्राइस बैंड है, ट्वेल्व हंड्रेड शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों थर्टी करोड़ का ये इशू है, थर्टी पॉइंट सेवन नाइन करोड़ का पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और लिस्टिंग कहाँ पर होगी, only on national stock exchange. जिस तरीके का दोस्तों इस इशू को सब्सक्रिप्शन रिसीव हो रहा है, अभी तक इस इशू में क्यूआईबी कैटेगरी ने पाँच गुना के आसपास पैसा लगा है। ये बात ध्यान रखिएगा जिनको नहीं पता है, एसएमईज में मेजरली क्यूआईबी पैसा नहीं लगाते हैं ज़्यादा, मतलब सौ गुना से ज़्यादा भरते नहीं, मैंने देखा नहीं सौ गुना से ज़्यादा भरते हुए। तो आप समझ सकते हैं कि छोटा इशू होने के बावजूद भी एसएमई क्यों नहीं लगाते, because छोटे इशूज से थोड़े से ऐसे जो क्यूआईबीज होते हैं वो दूर रहते हैं। लेकिन जो बाकी की कैटेगरी है जिसमें बात करता हूँ मैं एच एन आई की, तो वो तीन सौ गुना सब्सक्राइब हो चुकी है। बात ध्यान रखिएगा सेकंड डे और सेकंड डे भी कंप्लीट नहीं हुआ है, सेकंड डे भी कंप्लीट होना बाकी है, लेकिन कल का दिन भी बाकी है और कल और भी सब्सक्रिप्शन आता हुआ देखने को मिलेगा। तो जो एच एन आई कैटेगरी है वो करीबन तीन सौ गुना इस इशू को सब्सक्राइब कर चुकी है, करीबन बारह सौ तिरपन करोड़ रुपए आ गए और रिटेल कैटेगरी और आगे है तीन सौ दो गुना इस इशू को सब्सक्राइब कर चुकी है। कुल मिलाकर रिटेल से two nine three zero crore rupees आ चुके हैं। तो इस तरीके का एक दमदार सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है इस इशू के अंदर। दो सौ सत्रह गुना दोस्तों ये जो इशू है वो सब्सक्राइब होने में कामयाब हो चुका है। कुल मिलाकर चार हज़ार दो सौ पंद्रह करोड़ रुपए इस इशू में अभी तक हमको आते हुए नजर आए। तो अपने आप जैसा मैंने कहा एक धमाकेदार सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है। नो डाउट अलॉटमेंट मिलना बहुत टफ होता है, बट सब्सक्रिप्शन आप बेसिस पे देख सकते हैं ये इशू बहुत बढ़िया करता हुआ देखने को मिल रहा है और कंपनी भी बढ़िया हमको देखने को मिलती है, इसलिए सब्सक्रिप्शन बढ़िया है। अब चलिए बाकी आईपीओ पे बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसमें नाम आता है सबसे पहले द मनी फेयर, एक एनएसई एसएमई इशू है जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून से ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून के बीच में ओपन होने वाला है। अभी तक प्राइस बैंड रिलीज नहीं किया गया, but grey market already start हो चुकी है पंद्रह रुपए पे। नेक्स्ट आता है दोस्तों यहाँ पर जो इशू का नाम है वो है सिल्वान प्लाईबोर्ड, एक एनएसई एसएमई इशू है जो ओपन होगा ट्वेंटी फोर्थ जून से ट्वेंटी सिक्स जून के बीच में। पचपन रुपए का प्राइस बैंड है, कोई ग्रे मार्केट हमको देखने को नहीं मिल रही है। Twenty eight point zero five crore का इस इशू का साइज है। नेक्स्ट जो दोस्तों जो इशू आता है वो है शिवालिक पावर कंट्रोल, एक एनएसई एसएमई इशू जो ओपन होने वाला है from twenty fourth of June to twenty six of June. सौ रुपये का प्राइस बैंड और ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं डेढ़ सौ परसेंट अभी खुलते ही हमको स्टार्ट होती हुई देखने को मिल चुकी है। जितनी ग्रे मार्केट रहेगी उतना ही परसेंटेज रहेगा, तो वन फिफ्टी परसेंट का करंट यहाँ पर आपको प्रीमियम देखने को मिल रहा है। अपने आप में देखिए धमाकेदार है, बड़ी बात ध्यान रखिएगा चौबीस जून से ये इशू ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों मेडिकेम एंड ऑर्गेनिक्स, एक एनएसई एसएमई इशू है जो अगेन ओपन होने वाला है from twenty first of June. और ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं थर्टी फोर रुपीज़ के सामने साठ रुपए की ग्रे मार्केट यानी वन सेवेंटी सेवन परसेंट का दमदार प्रीमियम। इशू का साइज काफ़ी छोटा है, only ten point five four crore का ये इशू है, बट ये भी इक्कीस जून से पच्चीस जून में एक्शन हमको देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट आता है Stanley ipo ग्रे मार्केट अगर आप देखेंगे तो मेजरली वही बत्तीस तैंतीस परसेंट पे जो करंटली चल रही है, वही चलती हुई नजर आ रही है। कोई बहुत बड़ा डिफरेंस हमको देखने को नहीं मिल रहा है, बट नो डाउट एक्शन काफ़ी ज़्यादा है अभी हम कह सकते हैं आईपीओ मार्केट के अंदर। स्पेसिफिकली मैं कह सकता हूँ मेन बोर्ड और एसएमई तो बहुत ज़्यादा आपको एक्शन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आता है विनी इमिग्रेशन, एक एनएसई एसएमई इशू है जो ओपन होने वाला है from twenty June to twenty fourth June. NSE पे लिस्ट होगा, वन फोर्टी का प्राइस बैंड और फोर्टी नाइन रुपीज़ यानी थर्टी फाइव परसेंट का करंट प्रीमियम देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है वो है एन न्यूट्रिका, एक B S C S M E issue जो ओपन होने वाला है from twenty June to twenty fourth of June. Fifty two rupees का करंट प्रीमियम चल रहा है, यानी ऑलमोस्ट नाइन्टी सिक्स परसेंट का प्रीमियम इसका हमको देखने को मिल जाएगा। ये बात ध्यान रखिएगा, ये इशू बीस जून से एक्शन में हमको नजर आ जाएगा, थर्टी फाइव करोड़ का इशू है। नेक्स्ट आता है जी ई एम एनवायरो, एक B S C S M E issue जो ओपन होगा फ्रॉम नाइनटीन्थ ऑफ जून यानी कल से ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून तक ओपन रहेगा। सेवेंटी फाइव रुपीज़ का प्राइस बैंड है, बासठ रुपये का प्रीमियम यानी almost eighty two point six seven percent का करंट प्रीमियम देखने को मिल रहा है। Dee development engineers, ये भी दोस्तों नया मेन बोर्ड आईपीओ आपको पता ही है जो कल से एक्शन में हमको देखने को मिलेगा। ग्रे मार्केट हम कह सकते हैं बढ़ती हुई नजर आ रही है। कल भी आपको मैंने एक ही बात कही थी कि देखिए एक्शन ग्रे मार्केट में अभी हमको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा because of the holiday, but उसके बाद हमको एक्शन डेफिनेटली बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। आप खुद नोटिस करेंगे जो कल एस एम ई इशूज़ में जहाँ पर ग्रे मार्केट नहीं थी, आज ग्रे मार्केट एक्टिवली ट्रेड कर रही है। सेकंड बात, जो इशू दोस्तों मेन बोर्ड का जहाँ पर भी हमको ज़्यादा एक्शन देखने को नहीं मिल रहा था, अब ग्रे मार्केट करंटली फोर्टी परसेंट तक पहुँच चुकी है। नेक्स्ट आता है डललेक्स टॉप टॉप सरफेस, एक N S C S M E issue जो अगेन कल से ओपन होगा। सिक्सटी एट रुपीज़ का प्राइस बैंड है, thirty six point seven six percent यानी पच्चीस रुपये का प्रीमियम करंटली चलता हुआ नजर आ रहा है। फोर्टी पॉइंट एट जीरो करोड़ का ये इशू है और ये कल से ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है वो है फैल्कन टेक्नो प्रोजेक्ट्स, एक N S C S M E issue जो कल से ओपन होगा। थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन करोड़ का इशू का साइज़ है, नाइन्टी टू रुपीज़ का प्राइस बैंड है, आठ रुपये का प्रीमियम है, ऑलमोस्ट आठ परसेंट का ही प्रीमियम को देखने को मिलेगा। अब देखते हैं कितना बढ़िया कर पाता है। नेक्स्ट आता है Aasan loans, grey market thirty percent तक पहुंच चुकी है, वन ट्वेंटी रुपीज़ का प्राइस बैंड के सामने ऑलमोस्ट छत्तीस रुपये का प्रीमियम यानी तीस परसेंट का प्रीमियम करंटली देखने को मिल रहा है। अभी इसके बारे में हमने बात करी G P S solar, grey market आप देख सकते हैं वन सेवेंटी एट परसेंट का करंट प्रीमियम देखने को मिल रहा है और इसीलिए दो सौ सोलह गुना दोस्तों ये जो इशू है वो सब्सक्राइब होने में कामयाब भी हुआ है। इसके बाद दोस्तों आता है यूनाइटेड कॉफ टैप, एक B S C S M issue जो ऑलरेडी अभी ओपन है, सेवेंटी रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, बट ग्रे मार्केट पच्चीस परसेंट के आसपास करंटली चलती हुई नजर आ रही है। बाकी thirty six point two nine crore का इशू है और ये भी कल हमको क्लोज होता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी आज लिस्टिंग हुई दोस्तों इक्सिगो की एंड धमाकेदार लिस्टिंग हमको इक्सिगो की देखने को मिली। कांग्रेचुलेशन टू ऑल दोस्त जिनको अलॉटमेंट मिलता हुआ नजर आया, बिकॉज अच्छा पैसा आपको बना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और आफ्टर लिस्टिंग ऑल्सो स्टॉक में अच्छी तेजी हमको देखने को मिली, इसीलिए बढ़िया अपमूव आया। बाकी देखिए आज जिस तरीके से बत्तीस परसेंट का प्रीमियम के सामने फोर्टी एट परसेंट के प्रीमियम पे लिस्ट हुआ, ये दिखाता है कि देखिए मार्केट्स जिस तरीके से बढ़िया करते हुए देखने को मिल रहा है उसका असर अब आपको आईपीओस पर भी नजर आ रहा है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना और बहुत एक्शन देखने को मिलने वाला आईपीओस में, तो चैनल से बिल्कुल जुड़े और सब्सक्राइब करके रखिएगा। Thank you friends for watching this video.